Hello everyone and welcome to Tastyvegrecipe. आज हम सुबह के नाश्ते के लिए बनाएंगे दो बहुत ही टेस्टी और crispy high protein breakfast recipes. तो सबसे पहले शुरू करेंगे हम बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल में dal vada के साथ। तो dal vada बनाने के लिए यहाँ पे मैंने तीन चौथाई कप के जितना चना दाल लिया है और उसे हम भिगो देंगे पानी में कम से कम दो घंटे के लिए, या फिर आप चाहे तो रात भर के लिए भी भिगो कर रख सकते हैं अगर आपके पास मॉर्निंग में दो घंटे नहीं है तो। उसके बाद एक चम्मच के जितना मैंने दाल जो है भीगा हुआ उसे साइड में निकाल लिया है और जो बचे हुए दाल है उसे हम डाल देंगे मिक्सर ग्राइंडर में। अब बिना पानी डाले इसे हम पल्स मोड पर ग्राइंड कर लेंगे तीन से चार बार। देखिए बिल्कुल इसी तरीके का एकदम कोस मिश्रण बनकर तैयार होना चाहिए, इसलिए याद रहे बिना पानी डाले ही इसे ग्राइंड कर लीजिए। और उसके बाद जो भी ग्राइंड किया हुआ मिश्रण है उसे हम एक बड़े से बोल में निकाल लेंगे और जो एक चम्मच हमने चना दाल साइड में रख लिया था ना, उसे भी इसमें मिक्स कर लीजिए। हल्का सा तीखापन लाने के लिए इसमें मैं कटा हुआ मिर्च डाल दूंगी, साथ ही एक छोटा सा प्याज डाल देंगे जिसे बारीक चॉप कर लिया है मैंने। प्याज ऐड करने के बाद इसमें डाल दीजिए एक चम्मच के जितना सौंफ। कड़ी पत्ता लिया है जिसे अच्छे से धोकर चॉप करके इसमें डाल दीजिए। उसके बाद आधा इंच का टुकड़ा अदरक का ले लीजिए और फिर ग्रेटर की मदद से ग्रेट करके इसमें ऐड कर लीजिए। अभी जो चना दाल है ना वो अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए इसके लिए हम एक चौथाई चम्मच इसमें हींग ऐड करेंगे और डाल देंगे ढेर सारा कटा हुआ हरा धनिया। और फाइनली टेस्ट के लिए इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक। इन सारी चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसमें से कोई भी चीज़ स्किप मत कीजिएगा, ये जो सौंफ, प्याज, ये सब dal vada का स्वाद और बढ़ा देते हैं। इस मोमेंट पे आप थोड़ा सा चख कर देख लीजिए कि नमक मिर्च सब बराबर है कि नहीं, और अगर कम ज़्यादा लगे तो एडजस्ट कर लीजिए। अब हम हाथों में हल्का सा ऑयल लगा के ग्रीस कर लेंगे इसे। छोटा सा पोर्शन ले लीजिए dal vada का और उसके बॉल्स बना लीजिए। बॉल्स बनाने के बाद इसे आप पाम के बीच में रखें और प्रेस कर दीजिए। देखिए एकदम परफेक्ट शेप आया है कि नहीं, सेंटर में से थिक और साइड्स में से पतला। इसी तरीके से हम सारे dal vada बनाकर रेडी कर लेंगे। इतने मिश्रण में लगभग आठ से नौ dal vada आराम से बन जाएंगे। वहीं दूसरी ओर मैंने ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए। जैसे तेल गर्म हो जाए एक एक करके इसमें dal vada डाल दीजिए। और जैसे ही आप dal vada डाल देना, फ्लेम को आप लो टू मीडियम कर दीजिएगा।
दो मिनट इसे पकने दीजिए, दो मिनट से पहले इसे टच मत कीजिए। और जैसे ही दो मिनट हो जाए ना, इसे हम पलट देंगे और दूसरा साइड भी दो मिनट पका लेंगे मीडियम फ्लेम पर। यानी कि हमने दो मिनट एक साइड पकाया है नीचे के साइड और दो मिनट ऊपर के साइड पकाया है मीडियम फ्लेम पर और उसके बाद फ्लेम को हाई कर दीजिए और वन मिनट के लिए पकाइए। ऐसा करने से ना बहुत ही क्रिस्पी स्ट्रीट स्टाइल टेस्ट आता है इसमें। जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है उसे ड्रेन कर लीजिए और फिर चटनी या सांभर के साथ सर्व कीजिए। ज़रूर ट्राई कीजिए, I am sure आपको बहुत पसंद आएगा। अब dal vada के बाद हम बढ़ते हैं दूसरे नाश्ते की ओर और, इसमें हम बनाएंगे peri peri paneer chilla.
तो peri peri paneer chilla बनाने के लिए यहाँ पे मैंने हरे मूंग दाल लिए हैं एक कप, जिसे रात को पानी में भिगो दिया था। अब इसका जो पानी है वो सारा फेंक देंगे और जो मूंग दाल है उसे डाल देंगे हमारे ग्राइंडर के जार में। मैंने यहाँ पे मूंग दाल सिर्फ सोक करके लिया है, लेकिन अगर आप स्प्राउट्स फॉर्म में इन्हें लेना चाहते हैं तो और भी अच्छा है। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी अदरक, आधा इंच का टुकड़ा लिया है मैंने यहाँ पे अदरक का। मुट्ठी भर हरा धनिया डाल देंगे अच्छे से धोकर। और हमारे चिल्ला को क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें मैं ऐड करूँगी दो बड़े चम्मच चावल का आटा। आप चाहे तो इसे ऐड कीजिए, अगर नहीं है तो अवॉइड भी कर सकते हैं। तीन से चार हरी मिर्च डाल दीजिए और थोड़ा पानी डालकर इसे हम एकदम थिक पेस्ट में ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो मूंग दाल का बैटर है वो ग्राइंड कर कर रेडी है। देखिए काफ़ी ज़्यादा थिक है, राइट। अब थोड़ा सा जो बैटर चिपक गया है ना मिक्सर ग्राइंडर के अंदर, उसमें हम हल्का सा पानी डालेंगे वन फोर्थ कप के आसपास और फिर वापस इसमें डाल देंगे। फिर इसमें नमक ऐड करेंगे और हल्का सा हींग भी डाल दीजिए। आप चाहे तो इस बैटर को बनाकर रख सकते हैं फ्रिज के अंदर और दो से तीन दिन एंजॉय कर सकते हैं जब भी आपको चिल्ले बनाने हों। इस बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल इडली बैटर के जैसी होनी चाहिए। तो बैटर हमारा रेडी है यहाँ पे। चलिए इसे ढककर रख देंगे और हम इसकी स्टफिंग बनाएंगे। स्टफिंग बनाने के लिए उसका जो बेस है उसमें मैं पनीर का इस्तेमाल करूँगी। तो यहाँ पे मैंने सौ ग्राम पनीर ले लिया है ग्रेट कर कर। अब इसमें हम डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं इसे। कटा हुआ टमाटर डाल देंगे इसमें, हरा धनिया डाल देंगे फ्रेशनेस के लिए और फाइनली नमक डालकर हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी टेस्टी हेल्दी स्टफिंग बनकर रेडी है। आप चाहे तो इसमें प्याज भी ऐड कर सकते हैं कट करके, या फिर और भी हेल्दी बनाना चाहते हैं तो ग्रेट किया हुआ गाजर भी डाल सकते हैं। तो दूसरी ओर मैंने कास्ट आयरन का जो तवा है वो गरम करने रख दिया है गैस के ऊपर। अगर आपके पास कास्ट आयरन का तवा नहीं है, आप इसे नॉन स्टिक पैन में भी बना सकते हैं।
एक बड़ा चम्मच बैटर ले लिया है भरकर और इसे हम स्प्रेड करेंगे तवे के ऊपर। अब जो हमारा चिल्ला है वो थोड़ा थिक ही होता है, लेकिन अगर आप पतला चिल्ला पसंद कर सकते हैं तो और ज़्यादा इसे स्प्रेड कर सकते हैं, एकदम पतला बनाइए। जैसे ही ऊपर का सरफेस सूखने लगे थोड़ा सा ऑयल ड्रिजल कर लेंगे। ऑयल की जगह आप चाहे तो बटर का भी यूज़ कर सकते हैं, और भी ज़्यादा बढ़िया टेस्ट आएगा इससे। उसके बाद हम इसे पलट देंगे और इसका दूसरा साइड भी सेक लेंगे। चिल्ला बनाने का सारा प्रोसेस हम यहाँ पे मीडियम फ्लेम पर कर रहे हैं। तो हमारा चिल्ला दोनों तरफ से अच्छे से सिक गया है। अब इसके ऊपर मैं गार्लिक चटनी अप्लाई करूँगी। वैसे मैंने गार्लिक चटनी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चेक कर सकते हैं उसे। लेकिन अगर गार्लिक चटनी नहीं बनाना चाहते तो इसकी जगह शेजवान सॉस यूज़ कीजिए या फिर टमाटो केचप भी यूज़ कर सकते हैं। हमने जो पनीर का स्टफिंग बनाया था वो रख देंगे और ऊपर से छिड़क देंगे थोड़ा peri peri मसाला और फिर हम इसे फोल्ड करेंगे और सर्व करेंगे। आप चाहे तो इसे ऐसे ही एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन ये केचप के साथ या फिर हरी चटनी के साथ भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो आप भी इसे ट्राई कीजिए और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना भूलिएगा नहीं ताकि सारे नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुँचे। Thank you.